हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BHEL के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों BHEL के स्टॉक में आज एक पुल बैक आया है, लगभग 40 पैसे की तेज़ी BHEL के स्टॉक में देखी गई है। काफ़ी दिनों बाद दोस्तों ये तेज़ी देखी गई है। इस तेज़ी के दोस्तों कुछ कारण है और कुछ आप कह सकते हैं कि अब अगले रेजिस्टेंस लेवल है। दोस्तों जानेंगे सब कुछ इस छोटे से वीडियो में, कल के targets, रेजिस्टेंस और आप स्टॉप लॉसेस। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आज का ओपन देखें तो लगभग उनसठ पंद्रह, कल का उनसठ अस्सी। आज दोस्तों गैप डाउन ओपनिंग थी, मार्केट लगभग डेढ़ सौ पॉइंट नीचे बंद हुआ है। निफ्टी की मैं बात कर रहा हूँ तो, तो आप देख सकते हैं आज गैप डाउन ओपनिंग में BHEL में भी गैप डाउन ओपनिंग हुई। लेकिन दोस्तों आप आज देख सकते हैं आज अट्ठावन रुपये पचपन पैसे का लो लगा है और हाई साठ रुपये पचपन पैसे का, लगभग दिन के हाइस के आसपास ही BHEL के स्टॉक में क्लोजिंग आई है। आप देख सकते हैं आज निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में रैपिड रिकवरी शो करी है, इन ग्रीन क्लोजिंग दी है। अगर आज आप देखें तो आप देख सकते हैं निफ्टी में नेगेटिव क्लोजिंग, बैंक निफ्टी में नेगेटिव क्लोजिंग और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में पॉजिटिव क्लोजिंग। तो आप देख सकते हैं दो से तीन ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी मिड कैप इंडेक्स बिल्कुल साइडवेज कामकाज कर रहा था, ना ज़्यादा तेजी ना ज़्यादा गिरावट। और आज आप देख सकते हैं लोअर लेवल से लगभग 400 से 500 पॉइंट्स की recovery Nifty mid cap index में देखी गई है, जिसके कारण आप देख सकते हैं BHEL के स्टॉक में आज इतनी तेजी बनी है। अगर आज आप देखें तो निफ्टी कंजप्शन इंडेक्स और निफ्टी सीपीएसई इंडेक्स, दोस्तों इन दोनों इंडेक्स में अच्छी खासी रिकवरी देखी है, जिसके कारण आप देख सकते हैं BHEL के स्टॉक में अच्छी खासी तेजी देखी गई है। अगर आज की वॉल्यूम पर बात करें तो आज 21 मिलियन की वॉल्यूम BHEL के स्टॉक में देखी गई है। लगभग साठ रुपये पंद्रह पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, पैंतीस पैसे की छोटी सी तेजी आई है। लेकिन दोस्तों इस तेजी के कुछ मायने हैं, क्योंकि दोस्तों काफी दिनों से BHEL का स्टॉक नेगेटिव में कामकाज कर रहा था और आज के दिन दोस्तों BHEL के स्टॉक में एक पॉजिटिव क्लोजिंग आई है। और I think so दोस्तों ये पॉजिटिव क्लोजिंग का सिलसिला चलता रहेगा और फिर दोस्तों स्टॉक अच्छे हाई लगाएगा और सत्तर रुपए तक के लेवल भी आपको विजिबल हो जाएंगे। अगर दोस्तों आप BHEL के इंट्राडे चार्ट्स पर चलें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं लो से काफी तगड़ी रिकवरी, लगभग अट्ठावन रुपए के लेवल से साठ रुपए पचास पैसे तक की रिकवरी। और I think so दोस्तों कल के दिन भी ये रिकवरी कंटिन्यू होगी और कल के दिन भी आपको सिक्सटी टू रुपीज तक के लेवल देखने को मिलेंगे। अगर कल के इंट्राडे लेवल्स की बात करें दोस्तों तो कल आपको अगर साठ रुपए पंद्रह पैसे पर कल आप बाइंग करते हैं तो दोस्तों आपको कल मिनिमम टारगेट सिक्सटी वन रुपीज का देखने को मिलेगा अपर साइड पे। प्लस दोस्तों एक और टारगेट हो सकता है सिक्सटी वन रुपीज फिफ्टी पैसे का। ये दोनों टारगेट आपको कल के दिन देखने को मिल सकते हैं। बस आपको स्टॉप लॉस ध्यान में रखना है जो कि आज का लो है फिफ्टी नाइन रुपीज़ मान के चलिए, फिफ्टी नाइन रुपीज़ ट्वेंटी पैसे। लो से थोड़ा मैं ऊपर का लो आपको दे रहा हूँ stop loss, fifty nine rupees twenty पैसे का लो का आप स्टॉप लॉस रख लीजिए। कल सिक्सटी रुपीज़ फिफ्टी पैसे पर अगर क्लोजिंग आती है, ओपनिंग आती है तो I think so आपको बाय करना चाहिए। और अगर मान लीजिए कल मार्केट गैप डाउन में खुलता है तो I think so दोस्तों एवरी आप हर लेवल पे BHEL के स्टॉक को बाय करें। I think दोस्तों BHEL के स्टॉक में रिकवरी आएगी और BHEL का स्टॉक कल पॉजिटिव में क्लोजिंग देगा।
अगर अपन लॉन्ग टर्म के टारगेट की बात करें तो दोस्तों मिनिमम सत्तर रुपए के टारगेट अपन मान सकते हैं। तीन से चार महीने के अंदर अंदर मिनिमम सत्तर रुपए के टारगेट बजट से पहले आई थिंक सो दोस्तों बजट से पहले सत्तर रुपए के लेवल्स भी आ सकते हैं बीएचएल के स्टॉक में। मिनिमम सत्तर रुपए के टारगेट तीन से चार महीने के अंदर अंदर बीएचएल के स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। और इस ईयर में दोस्तों हंड्रेड प्लस के टारगेट मैं एम करता हूँ टू तक। हंड्रेड रुपीज़ तक के लेवल बीएचएल के स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। तो दो, दो, दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.